यार फिर आप सब लोग कमेंट में लिखते हो कि अपने एक्साइटमेंट को कंट्रोल रख, कंट्रोल कर, कंट्रोल कर। यार कैसे कर लूँ कंट्रोल? मतलब इस फिल्म को देख के कोई अपनी एक्साइटमेंट कंट्रोल कर सकता है क्या? यार ये No Way Home है, कोई नॉर्मल मूवी होती तो मैं एक बार कर लेता अपने excitement control, but Spider-Man: No Way Home यार सिर्फ इस साल की नहीं, मार्वल की अभी तक की बेस्ट मूवी है। सही में यार अभी तक की बेस्ट मूवी है मार्वल की। एंड गेम जो था वो था बस, अब उससे बहुत आगे बढ़ चुका है मार्वल। ये बॉलीवुड की तरह नहीं है कि बस एक चीज़ बना दी फिर बस उसके बारे में सोचते रहो कि यार हमने कितना औसम बनाया था, वो कितना बेहतरीन था वो। ये मार्वल है यार, उसने एंड गेम बनाई, एंड गेम में सारे अवेंजर्स थे और ये बस एक सोलो मूवी है Spider-Man की, जो कि एंड गेम से भी बड़ी है। एक्साइटमेंट कंट्रोल नहीं हो सकती यार, पर क्या करूं, रिव्यू करना है और एक ज़रूरी बात बोलनी थी, अब बोल रहा हूँ, ये एक SPOILER FREE REVIEW है, तो अगर मूवी नहीं देखी है तब भी बड़े प्यार से एंड तक ये वीडियो देख सकते हो।
Spider-Man, Spider-Man, तूने चुराया मेरे दिल का चैन। Spider-Man, Spider-Man, तूने चुराया।
तो इस मूवी का नाम है Spider-Man: No Way Home. इस मूवी के डायरेक्टर हैं जॉन वॉट्स और इसके मेन एक्टर्स हैं Tom Holland, Zendaya, Jacob Batalon, Marisa Tomei, Jon Favreau, etcetera etcetera. ये मूवी शुरू होती है ठीक वहीं से जहाँ पे फार फ्रॉम होम ख़त्म हुई थी, यानी कि जब सबको पता लग गया था कि पीटर पार्कर Spider-Man है और बस सब जगह तहलका मच जाता है। फिर वो ये बात को सुलझाने के लिए जाता है डॉक्टर साहब के पास। डॉक्टर साहब उसको एक ऐसी दवाई दे देते हैं जिससे उसकी परेशानी कम होने की जगह उसकी परेशानियां बढ़ जाती हैं। बस फिर उसको समझ में आता है कि असल में Spider-Man होने का रियल मतलब क्या होता है। अगर हमारे पास बड़ी ताकत है तो हमारे पास बड़ी जिम्मेदारियां भी आएंगी। उसको ये बात समझ में आती है और इसी बात के चारों तरफ ये पूरी फिल्म घूमती है। और बस इसके अलावा कहानी का मैं आपको एक वर्ड भी नहीं बताऊंगा। तो यार ये तो होगी फिल्म की कहानी। अब आप बोलोगे कि ये सब कुछ तुमको फिल्म के ट्रेलर में भी दिखाया गया था, तो बस वही कहानी है फिल्म की। और अगर मुझको ज़्यादा कुछ बोलना है तो मैं बस ये बोलूँगा कि जो कुछ आपने इसके टीज़र में, ट्रेलर में देखा है वो बस फिल्म का 30 से 40% है और कुछ भी नहीं है। और मैं फिल्म को पता नहीं कितने सारे वर्ड्स में डिस्क्राइब करूं। Super, excellent, awesome, fantastic, fantabulous, out of this world, extraordinary, mind blowing, धमाकेदार, गजब, बेहतरीन, गदर, और भी आपको जितने भी वर्ड पता हैं तारीफ़ के काबिल, वो आप सारे वर्ड इस मूवी के लिए बोल सकते हो बिंदास एकदम। ये मूवी आपको एक सेकंड के लिए भी बोर नहीं करेगी, एक सेकंड के लिए भी डिसअपॉइंट नहीं करेगी। मतलब फिल्म देखने के बाद मन में ये आ रहा था कि यार एंड गेम क्या है। और मैं जानता हूँ कि ऐसी कोई भावना लाना फिल्म के लिए गलत बात है, और एंड गेम एंड गेम है, No Way Home No Way Home है। बट हाँ, मैं एक बात बोलना चाहूँगा, जो क्रेज़, जो हाइप इस मूवी के लिए बनी है वो एंड गेम के लिए नहीं थी। जो आज मैंने थिएटर्स भरे हुए देखे हैं, मैं सबसे पीछे बैठा हुआ था और मेरे सामने खचाखच सीटें भरी जा रही थी, भरी जा रही थी। और यार सच्ची में अभी हाल ही में सूर्यवंशी आई थी, सूर्यवंशी के टाइम पे भी ऐसा कुछ नहीं हुआ था। भले उसने 194 करोड़ रुपीस कमा लिए, बट नहीं, man what a film, what a film, ज़बरदस्त फिल्म। अब आप सब बोलेंगे कि मैं तो बस फिल्म की तारीफ़ करे जा रहा हूँ, मेरे मन में जो आ रहा है मैं बस वो बोले जा रहा हूँ, फिल्म की कुछ कहानी के बारे में मैं कुछ नहीं बोल रहा। पर यही सच बात है यार, मैं फिल्म के अगर बारे में, फिल्म के बारे में मैं अगर आपको एक वर्ड भी बता दूंगा ना, आपका फिल्म एक्सपीरियंस पूरा स्पॉइल हो जाएगा, जो कि मैं करना नहीं चाहता। आपने मेरा थंबनेल देखा होगा और वो मैंने बिल्कुल सही लिखा है, ये मैंने अपने पूरे मन से लिखा है कि मार्वल का बेस्ट, बेस्ट ऑफ मार्वल, सच्ची में ऑसम फिल्म, बहुत ही ऑसम फिल्म। और Spider-Man की अभी तक की ये सबसे बड़ी फिल्म है। Spider-Man शुरू हुई थी 2002 में और सीधा 2021 में, मतलब Spider-Man को एक इतनी बड़ी उपाधि देना जॉन वॉट सर ने कमाल करा है, कमाल धमाल करा उन्होंने इस मूवी में। क्या वी एफ एक्स, क्या सी जी आई, क्या सिनेमाटोग्राफी करी है। मैं बार बार औसम बोलता रहूँगा तो मज़ा नहीं आएगा। आप कोई नया वर्ड ढूंढ लो गूगल करके कि तारीफ़ करने के लिए कोई नया इंग्लिश वर्ड, सच्ची में। लेकिन एक डिमांड है फिल्म को देखने की, और वो डिमांड ये है कि कोई छोटा मोटा थिएटर नहीं, बड़े से बड़ा स्क्रीन, बड़े से बड़ा थिएटर, जहाँ की picture quality, sound quality A one हो, तभी मज़ा आएगा मूवी देखने का। और थ्री डी में ही देखना, मतलब मैं बता नहीं सकता मुझे कितना मज़ा आया। अंदर से ऐसे पेट में से बटरफ्लाईज आ रही हैं कि यार ये क्या देखा आज मैंने।
बस ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा वरना कमेंट में फिर से लोग बोलेंगे कि भाई एक्साइटमेंट को कंट्रोल रख, इमोशंस को कंट्रोल रख, भावनाओं पे थोड़ा कंट्रोल रख। तो अगर मैं बात करूँ एक्टिंग की तो सभी ने अपना काम बहुत अच्छे से करा है। विलन्स तो सभी लेजेंडरी हैं ही वो सब, चाहे वो विलियम डेफो हो, एल्फ्रेड मोलिना हो, जेमी फॉक्स हो, और भी जितने भी एक्टर्स हैं सभी ने अपना काम बहुत अच्छे से करा है। और मुझे कहना पड़ेगा टॉम हॉलैंड ने बहुत अच्छी एक्टिंग करी है सच्ची में। जब उनको मैंने फर्स्ट टाइम होम कमिंग में देखा था तो मुझे लगा था कि यार एक्टिंग में थोड़ी सी कमी है, और फिर जब मैंने फार फ्रॉम होम देखी तब हमको दिखता है कि हाँ बंदे ने मेहनत करी है। और इसमें तो मतलब सच्ची में टॉम हॉलैंड ने कमाल करा है। और मैंने आपसे कल अपने हॉकाई वाली वीडियो में कहा था कि No Way Home अब तक की सबसे ज़्यादा सैडेस्ट Spider-Man मूवी होने वाली है। और जहाँ जहाँ इस मूवी में कुछ सैड सीन्स हैं वहाँ पर टॉम हॉलैंड के चेहरे पे जो एक्सप्रेशंस हैं बहुत अच्छे, एक्सीलेंट एक्सप्रेशंस, बहुत ही बेहतरीन एक्टिंग करी है टॉम हॉलैंड ने। और सिर्फ टॉम हॉलैंड ने नहीं, Jacob Batalon, Zendaya, Marisa Tomei, Jon Favreau, सभी ने अपना काम बहुत अच्छे से करा है। और जॉन फेवरू तो हर बार की तरह हमको अच्छे लगते ही हैं, और जैकब बटालन तो बस जैकब बटालन है। उनका जो नेड का रोल है वो, वो मुझको होम कमिंग से बहुत पसंद आ रहा था और इस मूवी में भी उनका रोल बहुत अच्छा है। और सबसे एंड में special mention Benedict Cumberbatch, what a man, what an actor, मतलब टू गुड, टू गुड। सच में उन्होंने अपनी एक्टिंग बहुत अच्छे तरीके से करी है। और हमको इस मूवी में दो तीन मिनट के लिए दिखाए जाते हैं बेनेडिक्ट वोंग, उनका भी काम अच्छा है मूवी में। तो इन शॉर्ट एक्टर्स ने अपना काम अच्छे से करा है, डायरेक्शन ज़बरदस्त, cinematography awesome, VFX, CGI, मतलब वर्ड नहीं है मेरे पास कहने के लिए। आप खुद समझ जाइए कि कितने बेस्ट होने वाले हैं और कितने बेस्ट हैं, बल्कि कितने बेस्ट हैं। और एक ज़रूरी बात कहनी थी मुझको आपसे, और जो मैं कहने जा रहा हूँ अगर आप मेरी वो वाली बात मान लेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा, बाकी आपकी मर्ज़ी है। मुझे बस ये कहना था कि आप जब भी ये मूवी देखने के लिए जाएंगे तो अपने घर से खांसी की दवाई खा कर या फिर पी कर जाइएगा, क्योंकि आप जब थिएटर से वापस आने वाले हैं तब आपको बहुत ही बुरे वाली खांसी होने वाली है, आपका गला ख़राब होने वाला है, हो सकता है कि आपका गला बैठ जाए, क्योंकि पूरी मूवी में आप सिर्फ चिल्लाने वाले हो।
सिर्फ और सिर्फ आप चिल्लाने वाले पूरी मूवी में, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक जो सीन आते रहते हैं, ज़बरदस्त। तो ये मैं बस आपसे कहना था कि घर से खांसी की दवाई पी कर जाइएगा, आपको आसानी रहेगी मूवी देखने में, बाकी आपकी मर्ज़ी है। तो बस ये थे इस मूवी को लेके मेरे व्यूज़। मेरा तो मन कर रहा है कि आज आके तीन चार बार और देख कर आ जाऊँ। अब देखता हूँ, बात करता हूँ दोस्तों से, देख कर आएंगे दोबारा फिर से एक बार, मज़ा आएगा सच्ची में। और अगर आपको वीडियो पसंद आ गई हो तो उसको लाइक कर दीजिएगा, इस पर कमेंट करिएगा अच्छे अच्छे, और उस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वो जो नीचे लाल बटन आ रहा है ना सब्सक्राइब का, उसको दबाकर ग्रे कर दीजिएगा। और अगर आपने फिल्म देखी आज, आपको ये सौभाग्य मिला कि आपने मूवी को फर्स्ट डे देखा, तो मुझे बताइए कमेंट में कि आपको ये मूवी कैसी लगी। और डिस्क्रिप्शन में हमारे Instagram अकाउंट का लिंक है, उसको जाके प्लीज़ फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पे हम daily movies, web series, Hollywood, Bollywood के अपडेट्स डालते रहते हैं आप सभी के लिए। और हाँ, मैं फिर से कह रहा हूँ, ये मूवी मिस नहीं करनी है। अगर आपने एंड गेम थिएटर पे मिस करी थी, कोई बात नहीं, कोई बड़ी बात नहीं है, सबसे गलतियाँ होती हैं। पर अगर आपने इस साल स्टार्टिंग में शैंगची मिस कर दी, फिर सूर्यवंशी भी मिस कर दी, और अगर आपने ये भी मिस कर दी, मतलब शैंगची की तो चलो कोई बात नहीं, शैंगची खैर फिल्म बहुत बढ़िया थी, पर उस समय कुछ थे नियम उस समय कोरोना के, तो आपने नहीं देखी होगी। और अगर आपने सूर्यवंशी भी मिस कर दी है तब भी कोई बात नहीं, बट No Way Home नहीं भाई, नहीं कर सकते मिस। और एक बहुत ही ज़रूरी सूचना, अगर आप मार्वल के फ़ैन हैं, आप शुरू से देखते आ रहे हैं मार्वल को, तभी ये मूवी देखने जाइएगा, वरना मत जाइएगा। क्योंकि जब मैं मूवी देख रहा था तो उसके ख़त्म होने पे लोग उठ के चल दिए थे। अरे भाई सीन आने हैं, दो दो सीन है एंड में, दोनों देख कर आने हैं आपको, वरना मज़ा ही नहीं आएगा। हाँ, नहीं आएगा मज़ा। और एक ज़रूरी बात, इस मूवी के रिव्यू से पहले हमने Spider-Man की पिछली सारी फिल्मों के ऊपर वीडियो बना रखी है, उनके क्विक रिकैप्स कर रखे हैं, तो अगर आपने वो तीनों अब तक नहीं देखी हैं तो ऊपर प्लेलिस्ट का लिंक फ्लैश हो रहा होगा, उसको जाके ज़रूर देखिएगा। तब तक के लिए देखते रहिए MovieVerse.